That Article 370 is a temporary provision.
अनुच्छेद 370 के सभी खंड लागू नहीं होंगे।
जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाने के फैसले को सुप्रीम कोर्ट ने बरकरार रखा है। 5 अगस्त 2019 को मोदी सरकार ने जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 के प्रभाव को खत्म कर दिया था। साथ ही राज्य को दो हिस्सों जम्मू कश्मीर और लद्दाख में बांट दिया था और दोनों को केंद्र शासित प्रदेश बना दिया था। चलिए आपको बताते हैं इस पर अपना फैसला सुनाते हुए कोर्ट ने आज क्या बड़ी बातें कही। 370 आखिर है क्या, इसे कैसे हटाया गया, इसको लेकर कोर्ट में याचिकाकर्ताओं और केंद्र की दलीलें क्या कुछ रही हैं। नमस्कार, मेरा नाम है मेघना सचदेवा, आप मुझे देख रहे हैं लोकमत हिंदी पर। कोर्ट ने अनुच्छेद 370 को हटाते हुए ये बातें कही। राष्ट्रपति को आर्टिकल 370 हटाने का हक है। आर्टिकल 370 हटाने का फैसला संवैधानिक तौर पर सही था। संविधान के सभी प्रावधान जम्मू कश्मीर पर लागू होते हैं। ये फैसला जम्मू कश्मीर के एकीकरण के लिए ही था। अनुच्छेद 370 हटाने में कोई दुर्भावना नहीं थी। जम्मू कश्मीर में जल्द चुनाव के लिए कदम उठाए जाएं। 30 सितंबर 2024 तक जम्मू कश्मीर में चुनाव हो। जम्मू कश्मीर में जल्द राज्य का दर्जा बहाल हो। आर्टिकल 370 एक अस्थायी प्रावधान था। जम्मू कश्मीर भारत का अभिन्न अंग है। जम्मू कश्मीर के पास कोई आंतरिक संप्रभुता नहीं थी। अनुच्छेद 370 भारतीय संविधान का एक प्रावधान था। ये जम्मू कश्मीर को विशेष दर्जा देता था। ये भारतीय संविधान की उपयोगिता को राज्य में सीमित कर देता था। संविधान के अनुच्छेद एक के अलावा जो कहता है कि भारत राज्यों का एक संघ है, कोई अन्य अनुच्छेद जम्मू और कश्मीर पर लागू नहीं हो रहा था। जम्मू कश्मीर का अपना एक अलग संविधान था। उन्नीस सौ सैंतालीस में जब हमें अंग्रेजों से आजादी मिली, उसके बाद तत्कालीन रियासतों के पास भारत या पाकिस्तान में से किसी एक में शामिल होने का विकल्प था। भारत के संविधान में 17 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को अनुच्छेद 370 को जगह दी गई। इसने जम्मू कश्मीर राज्य को भारतीय संविधान से अलग रखने का काम किया। इसके तहत राज्य को अधिकार मिले कि वो अपना खुद का संविधान तैयार कर पाए। अनुच्छेद 370 के तहत जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा मिला हुआ था। रक्षा, विदेश मामले और संचार के विषय में कानून बनाने का अधिकार नहीं होने के अलावा राज्य विधानसभा अन्य कानूनों को बना सकती थी। सरकार को भी बताए गए इन तीन विषयों को छोड़कर सभी पर कानून बनाने के बाद राज्य सरकार से मंजूरी की जरूरत होती थी। अन्य राज्य के लोगों को जम्मू कश्मीर में जमीन खरीदने के अधिकार भी नहीं दिए गए थे। भाजपा काफी लंबे वक्त से इस अनुच्छेद को कश्मीर के भारत के साथ एकीकरण की दिशा में कांटा मान रही थी।
भाजपा ने अपने घोषणा पत्र में भी ये कहा था कि वो भारतीय संविधान से अनुच्छेद 370 और 35 ए को हटाएगी। उसके बाद केंद्र सरकार ने 5 अगस्त 2019 को अनुच्छेद 370 को हटा दिया। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने संसद में आकर इस बारे में देश को बताया। अनुच्छेद 370 हटाने के साथ साथ जम्मू कश्मीर राज्य को दो केंद्र शासित प्रदेशों में बांट दिया गया, जिनमें से एक जम्मू कश्मीर था और दूसरा लद्दाख बना। अमित शाह ने संसद को संबोधित करते हुए उस वक्त कहा था कि अनुच्छेद 370 के प्रावधान लिंग, वर्ग, जाति और मूल स्थान के आधार पर भेदभावपूर्ण हैं। उन्होंने कहा था, युवाओं को राजनीतिक अभिजात वर्ग के जरिए धोखा दिया जा रहा है। ये प्रावधान अस्थायी था और इसे जम्मू कश्मीर के लोगों के हितों को ध्यान में रखते हुए हटाना होगा। 5 अगस्त 2019 को अनुच्छेद 370 को निरस्त कर दिया गया। बाद में इस फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई। इस मामले में याचिकाकर्ताओं ने तेईस याचिकाएँ दाखिल की थी। इसमें नागरिक समाज संगठन, वकील, राजनेता, पत्रकार और कार्यकर्ता शामिल थे, जिन्होंने याचिकाएँ दायर की। इनमें से कुछ में Jammu Kashmir People's Conference, People's Union for Civil Liberties, National Conference के नेता और सांसद मोहम्मद अकबर लोन और जम्मू और कश्मीर के पूर्व वार्ताकार राधा कुमार शामिल थे। याचिकाकर्ताओं की ओर से कपिल सिब्बल, गोपाल सुब्रमण्यम, दुष्यंत दवे, राजीव धवन, दिनेश द्विवेदी, गोपाल शंकर नारायण सहित 18 वकीलों ने कोर्ट में दलीलें रखी, जबकि केंद्र और दूसरे पक्ष की ओर से एजीआर वेंकटरमणी, एसजी तुषार मेहता, हरीश साल्वे, महेश जेठमलानी, मनिंदर सिंह, राकेश द्विवेदी ने दलीलें रखी। पांच सितंबर को सुप्रीम कोर्ट ने दोनों पक्षों की दलीलें सुनी, उसके बाद फैसला सुरक्षित रख लिया था। 16 दिन की मैराथन सुनवाई चली, जिसके बाद यह फैसला सुरक्षित रखा गया। अनुच्छेद 370 स्थायी हो गया क्योंकि अनुच्छेद 370 में ही बदलाव करने के लिए संविधान सभा की सिफारिश की आवश्यकता थी। लेकिन उन्नीस सौ सत्तावन में संविधान सभा ने काम करना बंद कर दिया। याचिकाकर्ताओं ने तर्क दिया कि संविधान सभा की अनुपस्थिति में केंद्र ने अप्रत्यक्ष रूप से संविधान सभा की भूमिका निभाई और राष्ट्रपति के आदेश के जरिए शक्तियों का इस्तेमाल किया। संविधान जम्मू कश्मीर के संदर्भ में किसी भी कानून में बदलाव करते वक्त राज्य सरकार की सहमति को अनिवार्य बनाता है। ये ध्यान में रखते हुए कि जब अनुच्छेद 370 को निरस्त किया गया था, तब जम्मू कश्मीर में राष्ट्रपति शासन था और राज्य सरकार की कोई सहमति नहीं थी। याचिकाकर्ताओं ने कोर्ट में तर्क दिया कि राज्यपाल मंत्रिपरिषद की सहायता और सलाह के बिना विधानसभा को भंग नहीं कर सकते थे। याचिकाकर्ताओं ने कहा कि केंद्र ने जो किया वो संवैधानिक रूप से स्वीकार्य नहीं और अंतिम साधन को उचित नहीं ठहराता है।
वहीं केंद्र की बात की जाए तो तर्क दिया गया कि संविधान के तहत निर्धारित उचित प्रक्रिया से कोई उल्लंघन नहीं हुआ और केंद्र के पास राष्ट्रपति का आदेश जारी करने की शक्ति थी। केंद्र ने तर्क दिया, याचिकाकर्ताओं ने जो आरोप लगाया है उसके विपरीत जिस तरीके से अनुच्छेद 370 को निरस्त किया गया था उसमें कोई संवैधानिक धोखाधड़ी नहीं हुई थी। सरकार का तर्क है कि अनुच्छेद 370 एक अस्थायी प्रावधान था, चूंकि संविधान सभा भंग हो गई थी इसीलिए विधानसभा को वो पद ग्रहण करना पड़ा। अगर ऐसा नहीं होता तो प्रावधान में कभी संशोधन नहीं हो सकता था। सरकार की यह भी दलील रही कि इस बदलाव ने जम्मू कश्मीर को पूरी तरह से भारत में एकीकृत कर दिया। सरकार ने यह कहा कि राज्य के निवासियों के खिलाफ भेदभाव होता रहा क्योंकि वहां भारतीय संविधान पूरी तरह से लागू नहीं होता था। इसके अलावा सरकार ने कहा कि राष्ट्रपति शासन में उनके या राज्यपाल की ओर से पारित आदेश राज्य विधानमंडल की ओर से पारित आदेशों के बराबर है, इसीलिए राष्ट्रपति शासन में स्थिति बदलने से यह काम अवैध नहीं है। सरकार का यह भी कहना था कि उसके पास राज्यों का पुनर्गठन करने की व्यापक शक्तियां हैं। वो किसी भी राज्य के नाम, क्षेत्र सीमाओं को बदल सकती है और राज्य को केंद्र शासित प्रदेशों में बांट भी सकती है। इसके अलावा सरकार ने बताया कोर्ट में कि कानून व्यवस्था की स्थिति सामान्य होने पर सरकार जम्मू कश्मीर का राज्य का दर्जा बहाल कर देगी। कहा गया कि विशेष दर्जा हटाने से राज्य में विकास, पर्यटन और कानून व्यवस्था को बढ़ावा मिला, इसीलिए ये एक फायदेमंद कदम था। हालांकि आपको क्या लगता है, जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाना सही था या फिर गलत? कोर्ट के फैसले पर आपकी राय क्या है, हमें कमेंट कर जरूर बताएं। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही।